सवी का जीवन सफर गुम है किसी के प्यार में सवी स्टार प्लस के लोग प्रियधारा वाहिक गुम है किसी के प्यार में की एक प्रमुख पात्र है वह सई और विराट की बेटी है जिन्हें बच्पन में ही अलग कर दिया गया था सवी का जन्म, सवी का जन्म सई और विराठ की शादी के बाद हुआ था. लेकिन जगताब सई का दुश्मन उसे सवी से छीन लेता है और उसे उशा नामत एक महिला के पास छोड़ देता है. उशा सवी को अपनी बेटी की तरह बालती है. सवी का बचपन, सवी का बचपन गरीबी और मुश्किलों में बीटता है वह उशा के साथ एक छोटे से गाउ में रहती है और अपनी पढ़ाय लिखाई जारी रखती है सवी एक दयालू, इमानदार और आत्मनिर भर लड़की है सवी और सई का मिलन, सवी और सई का मिलन कई सालों बाद होता है सई को पता चलता है कि सवी उसकी बेटी है और वह उसे अपने परिवार में पापस लाती है सवी का चवहान परिवार में प्रवेश, सवी चवहान परिवार में प्रवेश करती है और धीरे धीरे परिवार के सदस्यों के साथ तालमिल बिठाती है। वह अपने दादा दादी, अश्विनी और नीनाद, अपनी चाची पत्रलेखा और अपने चचेरे भाई समराथ और राजीव से प्यार करती है। हालांकि सावी को अपनी दादी भवानी से विरोध का सामना करना पड़ता है, जो उसे स्विकार करने में हिच्किचाती है। सवी और इशान की प्रेम कहानी, सवी और इशान, पत्रलेखा और समराथ के बेटे एक दूसरे के प्यार में पढ़ जाते हैं। उनकी प्रेम कहानी कई चुनोतियों का सामना करती है, लेकिन अंतर वे एक साथ हो जाते हैं। सवी का करियर सवी एक महत्वाकांशी युवती है, और वह अपना खुद का करियर बनाना चाहती है। वह एक दौक्टर बनने का सपना देखती है, और अपनी शिक्षा पूरी करने के लिए कड़ी महंत करती है। सभी के जीवन में उतार चढ़ा, सभी के जीवन में कई उतार चढ़ावाते हैं। वह प्यार, नुकसान, विश्वास खात और चुनौतियों का सामना करती है। लेकिन वह हमेशा सकारात्मक बनी रहती है, और अपने लक्षियों को प्राप्ट करने के लिए द्रिट रहती है। झाल